वेलो, नमस्ते, ऐस्सालाम वालकूम, सस्तरकार, राम, राम, क्या हाल चाहें मेरे भाय लोगते हैं? यास? नदीम सरवक जी वन अब दा मोस्ट क्या सकते वन अब दा मोस्ट फेमस नौहा क्वांस इन दे वर्ल्ड मैं ते कहूंगा यार इन दे वर्ल्ड विकॉस पूरी दुनिया यह मसूर है वो नौहा पढ़नेकली एंड मेरे फेवरेट है मेरे लिए कह सकते नंबर वन पर आते है यस उनके नौहाओ के लिए के बहुत request आती रहती रहती है एंड उन मेंसे एक नौहाओ है जिसकी request बहुत पहले से आ रही है अना इना मे कैसे एक place है जो कि साउदी अरेविया में है and मीना एक कैसे इक neighborhood place है उसी का मक्का का So yes, अगर आप मक्का और मीना को जोड़ दें तो बन जाता है मदीना and yes, मदीना में रहते थे रसूल अलाहिससलाम and yes, अना इबन ए मक्का और मीना इसका पूरा मीनिंग होता है रसूल अलाह का बेटा So I think मैं सही कहा रहाँ रसूल अलाह का बेटा and yes, this noise all about maybe इमाम सज्जाद अलहिससलाम क्योंकि जब उनकी फैमली जो थी इमाम मुश्ण अलहिससलाम जो मतलब लोग जब सहीद हो गए थे न करवला की जंग में उस वक्त जब जो बच्चे वे लोग थे उन्हें यजीदों ने क्यायत कर लिया था तुम्हें ही पता है जो उनकी बेटी थी चार सल की बेटी उनके बेटे थे इमाम सज्जाद अलहिससलाम सबसे बड़े बेटे क्यात कर लिया गया था यस कैसे थे उस वक्त जब यजीद के मतलब जो किया क्या दरवार कहते है न उस जगवा पर जब इमाम सज्जाद अलहिससलाम को खड़ा करा गया उनके बारे में उनसे पूछा गया था उस वक्त मैंने सुना उनकी तवेदी बहुत कराब थी उस दिन यस उस वक्त उन्होंने क्या क्या कहा अपने परिवार के बारे में इमाम सज्जाद अलहिससलाम के बारे में रसूल अल्ला के बारे में मौहमत पेगंबर के बारे में मौला अली के बारे में आइधिंक मुझे लग रहा है इसी के लिए गया है यस विदाउट इनी वेस्ट स्टार्ट करेंगे रेक्शन मुड़े को सो लेट्स गोएंड च्छेकाव बयान करता हूँ दरवार शाम का मनजर जहां ते साथ सो कुर्सी नशीन फितना गर यजीद जूम रहा था शराफ पी पी कर और ऐसी बजम में अफसोस आले पेगंबर था उनके सामने एक बदकलाम मिंबर पर बयान करता था जूटे यजीद के जोहर जब उसने खत्म की तक्रीर बदकलामी पर खतीब जहल से बोले ये आबिदे मुस्तर के तुने खुश किया मखलूख को जुरूर मगर खरीदा कहर खुदा तुने मुक्तसर जर पर अरे जहां हो जिकर बदतवार वो मिंबर कब है लकणियों का है वो अमबार वो मिंबर कब है कहा यजीद से कुछ मैं कहूं इजाज़त दे यजीद चुप था तो दर्बारी सारे कहने लगे यजीद दे दे इजाज़त इसे भी कहने दे ये क्या कहेगा लरसता है जो लकाहत से संभाने तौकुर असन शाने किर्दिगार आई इमाम आएक के मिंबर पे जल्फिकार आई या हुसें या हुसें या हुसें या हुसें या हुसें जिसका मिंबर था वो ही बरसर मिंबर आया वो अकेरा था मगर सूरत लश्टर आया लबकुशा सूरत पुर्ण वो है गर आया जब वो खामो और जबा कर सरे दरबार चली कर्बला में नचली थी जो वो तलबार चली अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमो सफाः अना इबन अर्धियो फातियो आ लहजए लूर में मौला ने कहा बिस्मिल्ला लाइक हम्दो सना है तो वो ही एक खुदा जिसने हम आल महम्मद को है तखली तिया जिसको मालूम है मालूम है मेरा शजरा जो नहीं जाने था वो फिल तारुफ मेरा अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमो सफाः अना इबन अर्धियो फातियो आ हम को अल्लाह ने छे खुबिया बख्षी बाखुदा इल्म और हिल्म दिया और दिल मुमिन में रखा है समाहत वा फसाहत वा शुजात विरसा कम ना थी खुबी अच्छे को के ये इज़त के लिए कम ना की खुबी अच्छे को के ये इज़त के लिए सिफ़त साथ मिली और फजीनत के लिए अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमो सफाः अना इबन अर्धियो फातियो आ हम में अवबल जो थे वो एहमद मुफ्तार हुए कोई हमसा तो कोई जाफर तयार हुए हम ही हैदर हुए अवपा से अलमगार हुए हमको मैं राजे रिसादद भी मामद भी मिली हमको महलाब एबादत में शहादत भी मिली अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमो सफाः अना इबन अर्धियो फातियो आवाः उसका फ़र संदू हु सह रोज रहा जो प्यासा दर्मिया जीन और जमी जिसका रहा था लाशा जिसके सजदे के सबब खाग वनी खाक शिफा खाग और खून में डूबा था मामा जिसका सुमे असपर तले रौना गया लाशा जिसका अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमों सफा अना इबन अर्धियों फातियों अहल इंसाफ अब इंसाफ से इतना कह दे जिसकी चौकट पे सलामी को फरिश्टे उतरे नोके ने वासे लई उनकी रिदाएं लूते तुमने खैमे नहीं अल्लाह का घरगा किया कर्मा पढ़ पढ़ के मुहम्मद का जिगर्चा किया अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमों सफा अना इबन अर्धियों फातियों जिसके पर्दे के लिए आयत तकहीर आएं संग बरसाते हुए फुल पे यहां तक लाएं है फै रूह महम्मद से न तुम शर्माएं हमने पाबंदे रसन होके तुझे मारा है अना इबन मर जाना तुझी ता तो नहीं हारा है अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमों सफा अना इबन अर्धियों फातियों को आजब फुल गई सादा के महम्मद है यहां रोदिये एहल जफा अभरा बगावत का समा और इसी शोर में हाक उनने दिया हुतम-आजां साथ अफ्राद जो यक मुष्ट यजा देने लगें साथ अफ्राद जो यक मुष्ट यजा देने लगें हक्मِ سجاد के दर्वारी बयान देने लगे अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमों सफाः अना इबन अजियों फातिवाः जब मौजिन ने किया कर्मे तक्बीर अदाः बोले सجاد बुजर्गी है उसी को जिवाः जैसे ही ना मौहम्मद का मौजिन ने लिया मौजिन हाकिन से कहा तेरे इरादेबद है यह मौहम्मद है तुम्हारे के हमारे जद है अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमों सफाः अना इबन अही उ फातिवाः आए त्यूँ अपने छुपाता है अजाने देकर थे अगर तेरे मुहमद तो सितम क्यों हम पर डाल इस तौफ पे जन्जीर पे एक बार नजर जखम जो तूने दिये सब दिले बीमार में है बेटिया है ये मुहमद की जो दर्बार में है अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमो सफाः अना इबन अर्भी उ फातिवाः तू तो कहता है के है ढोग न उजो बिल्ला न पयाम पर न वही आई न पुराँ उत्रा फिर आजाने भी तू दर्बार में है दिल वाता ले मुनाफिक तेरे चेहने से उतरती है नकाब जिसका मुनकिर है वो कुर्भान तेरा लेगा हिसाः अना इबन मकामिना अना इबन जम्जमो सफाः अना इबन अर्भी उ फातिवाः इस शकावत पे भी हम हारे नहीं जीद गए नामजानों में तुम्हारे नहीं हम जीद गए क्या ये पुद्रत के इशारे नहीं हम जीद गए यक बायक हम भी सब को नजर आने लगी मरहबा सियद सज्जा सदा चाने लगी मरहबा सियद सज्जा सदा चाने लगी बोने फिर आबिद बीमार ये इश्जद देखी देखी ए तखत सितमगार ये इश्जद देखी फिर गया तुझ से ये दरबार ये इश्जद देखी जिसका हामी हो खुदा कौन उसे दिल्लत दे इस्जद दे इसकी है अल्लाह जिसे इस्जद दे वाई हुसेया वाई हुसेया उत्रे मिंबर से तो बाबा के कटे सर ने कहा मरहबा ऐ मेरे सज्जाद गरीब जहरा मुजजा सर्वर और रहान सलक ने देखा के खुदवए जैनब और सज्जाद ने वो काम किया हश्र तक जिकर हुसेयन इबने अली आं किया हाई हुसेया, हाई हुसेया हाई हुसेया हाई हुसेया that's it so yeah basically it's all about यजीद की दरबार की पुरी स्टूरी थी इमाब सज्जाद अलेहसलाम जो की क्यायत करा गया था तो उस वागद उनकी तव्यद्वार थी तो उन्होंने कहा कि उनको भी बोलना है तो यस किसे ने मतलब कि यजीद के किसी लोगों ने का मतलब I think कहा कि तुम ठीक से खड़ा भी नहीं हो पार आप बोलोगे क्या यजीद कि एगलत फैमी थी इमाम सजड़ बोले तु खूब बोले मैं पहुत सारी बाते कर अगले कि यस भले तुने लिए खुशी बना ली भले तेरा एक वकले नाम हो गया बट इमाम हुसेंण अलेसलाम का नाम जो है अमर हो गया लोगों के दिलो में बस गया अजान में आज हमारा नाम आता है तेरा नाम नहीं आता है तू भी मोहमत पेगंबर को मानता है तू भी क्या कलमा पड़ता है बट फिर तुने इस तरह की सितन क्यों की हमारे उपर में इस से हमारे जो इसे केते हैं हमारे जो मतलब जो हमारे लोग है तुमने हमारे लोगों पर मतलब जुल्म नहीं किया तुने मुहमत प्यगंबर पर जुल्म किया यह बात थी बहुत सारी बाते करी बहुत सारी यजीद की एक तरह से कहा देना कि मतलब पुरी बोल्दी बन कर दी उन्होंने उस जगह पे लानत के सिवा और क्या आता है हिपोक्रिट जिसी कहते है सिर्फ है सच बता रहां मेरे लिए था हिपोक्रिट में हमें साही बोलूँगा यजीद इस लाइक बहुत मुनाफिक था वह हैं वो भी यार मुसल्मान था है फिर भी हमें साही लामत आता है मुझे जब से मैं नोहां सुन रहा हूं मुझे कहना बढ़ाए यजीद बहुत बहुत मैं गाली देने का मन करता मैं नहीं दे सकता कि मैं बहुत क्लिर लिए नौहा मुझे समझे में आगे हैं बहुत जिसे कि अध्यूह आ हाड नौह नहीं था यह अपने एक नौहा लिया था जिसका नाम था आ कखे हैं। मुझाल भलत है। और जलिए था प्रिछा नम अश्क है। मतलब पुरी बूलती बन कर दिया जीत के यार। तो या, that's it for today, मिलते हैं नेक्स ट्राइक्टोड में, I hope तिमको पसंद आया होगा, पसंद आया तो बिस लाइक करें, सेर करें, स्काइब करें, and yes, थोड़ी सी आवाज मेरी थोगे से फटी फटी से आरी न, मैं बहुत देर से सूट कर रहा हूं, that's why, तो या, नेक्स था लोगे से एन गवाब साथ मेश बाहा हूं, करें आरी थसकीас, श Communi, prob